देश के अलग-अलग राज्यों से कई हैरान करने वाली खबर सामने आती है, जिसकी वजह से जमकर बवाल मचता है। कभी हिंदू बहन बेटियों को निशाना बनाया जाता है तो कभी सनातन धर्म को। किसी न किसी तरीके से हिंदुओं को भड़काने और आहत पहुंचाने की कोशिश की जाती है, लेकिन जैसे ही ये लोग पकड़े जाते हैं हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगते हैं। हालांकि इनके कारनामे माफी के लायक नहीं होते, इसलिए इनके खिलाफ सख्त एक्शन लेना पड़ता है और ये जरूरी भी है ताकि अगली बार ऐसा कुछ करने से पहले ये 100 बार सोचने पर मजबूर हो जाएं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। इस खास प्रोग्राम पर्दाफाश में आपका स्वागत है। पर्दाफाश में बात होगी आज Madhya Pradesh में हुए एक बहुत ही बड़े खुलासे। Madhya Pradesh में हुई थी 54 गोवंश की हत्या। मामले में शादाब वाहिद सहित 7 गिरफ्तार। सांप्रदायिक तनाव भड़काने की कोशिश। Nagpur Hyderabad से हुई थी फंडिंग। Madhya Pradesh में हुए एक घटना के खुलासे ने हड़कंप मचा दिया है और इसमें हुई गिरफ्तारी ने बवाल मचा दिया है। दरअसल Madhya Pradesh के Seoni में 19 जून 2024 को गोवंश के दर्जनों कटे शव मिले थे। प्रशासन ने मवेशी डॉक्टर को बुलाकर शव का परीक्षण करवाने के बाद शव को दफना दिया। इनके पोस्टमार्टम से पता चला कि इनका गला 17 और 18 जून के बीच रेता गया। Police ने इस मामले में 7 लोगों को हिरासत में लिया। वहीं Nagpur के 3 आरोपितों को चिन्हित किया गया। जांच में पता चला कि Madhya Pradesh में ऑपरेट करने वाले गोवंश तस्करों को Hyderabad और Nagpur से फंडिंग हो रही है। Seoni में पकड़े गए गो तस्करों ने Police पूछताछ में यही खुलासा किया। Nagpur के 3 तस्करों के संपर्क में थे। इन्होंने गोवंश को पशु बाजार से खरीदा था और इन पशुओं को Nagpur से होते हुए Hyderabad ले जाना था। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के मुताबिक हिरासत में लिए गए लोगों में शदाब, वाहिद, इरफान, रामदास उइके, संतोष शामिल हैं। रामदास और संतोष पहले भी पशु तस्करी में जेल जा चुके हैं। वाहिद धनौरा गांव का रहने वाला है, शदाब उसका रिश्तेदार है। दोनों पर पशु क्रूरता अधिनियम का एक एक मामला पहले से ही दर्ज है। वहीं मामले में Seoni के एसपी राकेश सिंह ने बताया कि मृत मिले गोवंश में से 2 के कान में टैग लगे थे। अधिकांश पशुओं के कान काटकर टैग गायब कर दिए गए थे। ये टैग पशु बाजार में मवेशियों की खरीद बिक्री के दौरान लगाए जाते हैं। इसी टैग के सहारे Police आरोपितों तक पहुंची है। एसपी राकेश सिंह के मुताबिक हिरासत में लिए गए तस्करों को Nagpur और Hyderabad के तस्करों से फंडिंग की गई थी। दरअसल Police की सख्ती के कारण ये गौ तस्करों ने इसके गले काटकर शव को फेंक दिए। Police और ग्रामीणों को ऐसे 54 गोवंश मिले। एसपी राकेश सिंह का कहना है कि गोवंश का गला काटकर तस्कर सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ना चाहते थे ताकि Police की सख्ती ढीली पड़ जाए और दूसरे रास्ते से अन्य गोवंशों को ले जाने का मौका मिल जाए। Police अधीक्षक का कहना है कि गोवंश का गला काटने में 12 से 15 लोग शामिल हैं। अभी सात लोगों को हिरासत में लिया गया है। वहीं तीन आरोपित Nagpur के रहने वाले हैं, उनकी पहचान कर ली गई है। एसपी राकेश सिंह का कहना है कि इन तीनों आरोपितों की गिरफ्तारी के बाद उनके नामों का खुलासा किया जाएगा। पुलिस की पूछताछ में आरोपितों ने बताया कि मवेशियों को आगे खरीदने वालों ने ही उन्हें गला काटकर फेंकने का निर्देश दिया था। दरअसल पुलिस ने पिछले 10 सालों में पशु तस्करी रूट को ट्रैक कर संवेदनशील जिलों को चिन्हित किया था। इनमें Seoni, बालाघाट और बैतूल सहित बड़वानी, खरगोन, बुरहानपुर, उज्जैन, रतलाम, नीमच जिले शामिल हैं। दरअसल 19 जून को Seoni जिले के पिंडराई के पास बैनगंगा नदी में 19 गोवंश के शव मिले थे। वहीं धूमा क्षेत्र में ऐसे बत्तीस शव मिले। इन शवों के गर्दन कटे हुए थे। शवों का कुछ हिस्सा नजदीकी जंगलों में भी फेंका गया था। पुलिस ने गांव के लोगों की मदद से गोवंश के शवों को वैन गंगा नदी से बाहर निकाला और उन्हें दफनाने का काम किया। बता दें कि जुलाई 2023 में भी Seoni जिले में 10 गायों का सिर मिला था। उन गायों के सिर को काटकर उनके सिर को सड़क के किनारे और खेतों में फेंक दिए गए थे। वहीं एक सिर गांव के कुएं में भी मिला था। हिंदू संगठनों का कहना था कि दंगे कराने की साजिश के तहत ये सब किया गया है। वह इस घटना का संबंध बकरीद से होने की बात कही जा रही है। इतना ही नहीं, Seoni जिले के लखदौना में पुलिस ने कड़ी सुरक्षा के बीच गोवंश हत्याकांड में शामिल चार आरोपियों का एमएलसी कराने के बाद बस स्टैंड से बाजार चौक होते हुए न्यायालय तक पैदल जुलूस निकाला, जहां से उन्हें न्यायालय में पेश किया गया। इस दौरान बड़ी संख्या में लोग भी एकत्रित हो गए। जुलूस के दौरान भारी पुलिस बल मौके पर मौजूद रही। जानकारी के मुताबिक पांच में से तीन आरोपियों पर रासुका यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा कानून भी लगाया जा चुका है। वहीं मार्च 2024 की खबर है, उत्तर प्रदेश के बांदा में पुलिस ने तीन ऐसे तस्करों को गिरफ्तार किया जो गोवंश को लेकर हत्या करने जा रहे थे। पुलिस उनके कब्जे से पंद्रह गोवंश बरामद की। पुलिस ने इन सभी के खिलाफ पशु क्रूरता निवारण अधिनियम, गोवध अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज की थी। पुलिस का कहना था कि उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। पुलिस के मुताबिक थाना नरैनी को सूचना मिली थी कि ग्राम रमपुरवा में कुछ तस्करों द्वारा बड़ी संख्या में गोवंश की हत्या करने के उद्देश्य से यानी कि मकसद से Madhya Pradesh ले जाया जा रहा है। सूचना पर पुलिस अलर्ट हुई और मौके पर पहुंच गई। वहां पुलिस ने तीन पशु तस्करों को गिरफ्तार कर लिया। उनके कब्जे से पंद्रह गोवंश बरामद किए गए। वहीं मौके से एक आरोपी रात में अंधेरे का फायदा उठाकर भागने में कामयाब रहा। फरार आरोपी की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीमें दबिश दे रही थी। पुलिस ने यह भी बताया कि फरार आरोपी एक बार पहले Madhya Pradesh में इसी मामले को लेकर पकड़ा जा चुका है। आरोपी छुट्टा यानी अन्ना गोवंश को पकड़ लेते हैं और इकट्ठा करके गांव से बाहर ट्रक पे लाद कर ले जाते हैं। इन गोवंश से उन्हें एक से डेढ़ लाख रुपए मिलते हैं, लेकिन उससे पहले बांदा पुलिस ने ही उन्हें दबोच लिया। डीएसपी अंबुजा त्रिवेदी ने बताया कि थाना नरैनी में सूचना मिली थी कि थाना क्षेत्र के गांव रमपुरवा में कई गोवंशों को गोवध के लिए लेके जाया जा रहा है। तत्काल पुलिस मौके पर पहुंची और तीन तस्करों को गिरफ्तार करने का काम किया। उनके कब्जे से पंद्रह गोवंश को मुक्त कराया गया। एक आरोपी मौके से फरार हो गया। गिरफ्तार तस्कर के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर कार्रवाई की गई है।
इतना ही नहीं, जून 2024 की बात है, Madhya Pradesh रतलाम के जावरा में गाय के बछड़े का कटा हुआ सिर मंदिर में फेंकने से मामले की आग अभी शांत भी नहीं हुई थी कि जबलपुर के गोरा बाजार थाना इलाके के अनुराधा कॉलोनी में गोवंश की मौत पर खासा बवाल खड़ा हो गया। एक युवक पर आरोप था कि उसने दो गायों और एक बछड़े को जहर दे दिया। गायों की मौत के बाद मामले ने तूल पकड़ लिया। हिंदुवादी संगठन और राष्ट्रीय गौरक्षक सेवा के पदाधिकारी ने पुलिस थाने पहुंचकर जमकर प्रदर्शन किया और पुलिस को ज्ञापन देते हुए आरोपी पर कड़ी कार्रवाई की मांग की। हिंदुवादी संगठनों ने पुलिस को एक सीसीटीवी फुटेज भी दिया, जिसमें एक युवक गाय को दाने में जहर मिलाकर खाद मिलाते हुए दिखाई दे रहा था। वहीं पूरे मामले में गोरा बाजार थाना प्रभारी नेहरू सिंह खंडाते का कहना था कि अनुराधा कॉलोनी में रहने वाले राजा यादव ने लिखित में सूचना दी कि उसके दो गाय और एक बछड़े की जहरीली वस्तु खाने से मौत हो गई। उन्होंने कुछ लोगों पर जहर खिलाकर इसे मारने का आरोप भी लगाया था, जिसका प्रमाण सीसीटीवी फुटेज में मिल गया। ऐसे संबंध में शिकायतकर्ता और हिंदुवादी संगठनों की ओर से कुछ वीडियो और सीसीटीवी फुटेज भी पुलिस को सौंपे गए थे, जिसमें मृत गाय के मुंह से झाग आता हुआ भी वीडियो में साफ तौर पर नजर आ रहा था। इस पूरे मामले को पुलिस ने गंभीरता से लिया और मामला दर्ज कर पूरे मामले की गहराई से पड़ताल शुरू कर दी। पूरे मामले में पुलिस ने केस दर्ज कर गायों का पोस्टमार्टम भी करा दिया और मौत के कारणों की पड़ताल की रिपोर्ट का इंतजार किया गया। पुलिस का कहना था कि बस सीसीटीवी के आधार पर युवक की पहचान की जा रही है, जल्द ही उसे गिरफ्तार किया जाएगा। मई 2024 की बात है, लखीमपुर खीरी थाना Hyderabad क्षेत्र की ग्राम पंचायत कपराहा के मजरा देवरिया के एक खेत में गोवंशीय पशु के अवशेष मिले। इसकी जानकारी फैलते ही युवा हिंदू युवा वाहिनी के कार्यकर्ता मौके पर पहुंचकर और जमकर हंगामा किया। उन्होंने कसाईयों पर की हत्या कर मांस उठा ले जाने का भी आरोप लगाया और कड़ी कार्रवाई की चेतावनी भी दी। ग्रामीणों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने खेत में मिले अस्थि पंजर सिलकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिए। हिंदुवादी संगठनों ने हत्यारों पर कठोर कार्रवाई की मांग की। पुलिस ने चौकीदार की तहरीर पर अज्ञात के खिलाफ गोवंश निवारण अधिनियम के तहत रिपोर्ट दर्ज कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी थी। थाना Hyderabad क्षेत्र की ग्राम पंचायत कपराहा के मजरा देवरिया में सड़क से आधा किलोमीटर दूर जस करनाल के गन्ने के खेत में गोवंश पशु के अवशेष मिले थे। मौके से काफी मांस गायब था। शंका जताई जा रही थी कि कसाईयों ने गोवंश की हत्या करने के बाद मांस को उठा लिया है। मौके पर खाल, पैर, सिर पड़ा होने की खबर जंगल में आग की तरफ फैली और आसपास ग्रामीण जो थे वो इकट्ठा हो गए। हिंदुवादी संगठनों ने थाना Hyderabad पुलिस को इसकी खबर दी। फिर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की जांच शुरू कर दी और कहा कि बहुत जल्द दोषियों को पकड़ा जाएगा और सख्त से सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। तो इस तरह से बार-बार सांप्रदायिक तनाव भड़काने की कोशिश की जा रही है और मामले में जो खुलासे हो रहे हैं वो होश उड़ा देने वाले हैं। पर्दाफाश में फिलहाल के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.